Hello dear learner, welcome to our channel English with Chhagan Arora. तो स्टूडेंट्स, आज हम जो करने जा रहे हैं वो पोएम है द Election. ये जो पोएम है इसकी डिमांड आप में से कुछ स्टूडेंट्स ने की थी कि सर इस पर वीडियो डालिए, आपका एग्ज़ाम आने वाला है। तो चलिए आज हम इस पोएम को कवर करते हैं। ये पोएम लिखी है सीताकांत महापात्र ने। जो सीताकांत महापात्रा है, he is an Odia writer, वो एक ओडिया के राइटर हैं, उड़िया के राइटर हैं और जो that's belong to the post colonial era, जो कि पोस्ट कॉलोनियल एरा से बिलोंग करते हैं। और अपनी राइटिंग्स के अंदर उन्होंने जो, जो आजकल एक ट्रेंड चल रहा है रोमांटिसिज्म ऑफ द पास्ट, उस ट्रेंड के अगेंस्ट जाकर वो जो आज की रियलिटी है, जो हमारे सामने आज जो प्रेजेंट रियलिटी है, वो उसके ऊपर फोकस करते हैं। इनका जो वर्क है that is a realistic work. वो, वो रियलिस्टिक वर्क क्योंकि वो रियलिज्म ऐसा है that we can't see, that we can't see and perceive with our eyes, but from the reality of life. ऐसा नहीं है जो आप इनकी पोएम्स को पढ़ेंगे वो आपको आपकी आँखों के सामने होता दिखाई देगा, लेकिन आप अपनी लाइफ में उसको इमेजिन कर सकते हैं कि हाँ दैट इज पॉसिबल। ये जो पोएम है द Election, ये पोएम पोस्ट कॉलोनियल डिल्यूजमेंट पर बेस है और एक जो इंडिया में इलेक्शन होता है उस इलेक्शन का एक नैरेटिव है। और इस पोएम का जो नरेटर है वो एक पॉलिटिशियन है जो कि एक रिमोट विलेज में, में वोटों के कैंपेन के लिए आया, वो वोट मांगने के लिए एक बहुत ही दूर दराज के गाँव में गया है। तो इस तरह से ये पोएम है। This poem is a satire on the rule of people in India. जो इंडिया में और एक हमारे सामने हमारी संसद कहती है कि, अ, जो इंडिया है एक डेमोक्रेसी है और यहाँ पर रूल ऑफ पीपल है, जनता का राज है, तो ये उस पर एक सटायर है। ठीक है, जब इस पोएम की स्टार्टिंग होती है तो इस स्टार्टिंग में हम ये देखते हैं कि जो, अ, जो पॉलिटिशियन है वो बाकी पॉलिटिशियंस को क्रिटिसाइज करता है, पर इन द एंड जो है ये जो क्रिटिसिज्म है that move from the rulers to the commoner. बाद में जो क्रिटिसिज्म पॉलिटिशियंस के बदले आम जनता पर आ जाता है। और लास्ट में हम क्या देखते हैं कि महापात्रा इसके अंदर डेमोक्रेसी के फेलियर को शो करते हैं, किस तरह से हमारा जो प्रजातंत्र है वो फेल हो गया। मैंने आपको बताया नरेटर है दैट इज आवर पॉलिटिशियन। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Our jeep crawl to your village, हमारी जो जीप है वो क्रावल मतलब होता है रेंगना, हमारी जो जीप है वो वो उन आपके गांव तक रेंग कर जा रही है। सीकिंग स्ट्रेंज मेलोडीज, और वहाँ पे वो कहता है कि और हमें क्या सुनाई देता है, हमें कुछ एक हम कह सकते हैं कि हमें कुछ अलग सी अजीब सी मेलोडी मतलब आवाज़ें सुनाई देती, धुन, वैसे मेलोडी धुन होती है, यहाँ पे आवाज़ें सुनाई देती है। इसका मतलब क्या है, हमारी जीप क्रावल कर रही है, क्रावल कर रही है मतलब रेंग रही है, यानी कि सड़कें जो हैं उनकी जो पोजीशन है that is not very good. Jeep run नहीं कर सकती है, है क्योंकि जो, जो रिमोट एरिया है उनकी जो सड़कें हैं वो बहुत ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन में हैं। और वैसे आपको पता है कि जब पॉलिटिकल पार्टीज रैली करती हैं तो उनकी रैलीज में म्यूजिक होता है, तालियां होती हैं, नॉइज़ होता है, हुटिंग होता है, है तो अब वो गांवों में क्या है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है? Seeking strange melodies get attention from people, क्योंकि हम लोग क्या सड़कों पर जा रहे हैं और हम चाहते हैं कि जनता हम पर हम अटेंशन दे, इसके लिए हम कुछ मैं कुछ गाने चला रहे हैं, कोई पर्टिकुलर सॉन्ग वगैरह चला रहे हैं। All these premises are built from songs from the roaring sun. अब जो ये सब चीज़ें क्या है, ये सब चीज़ें गांव में पॉसिबल नहीं, क्योंकि गांव में सूरज चमक रहा है, यानी कि बहुत ज़्यादा धूप है, इसलिए क्या है गांवों में ये लोग नहीं आ सकते हैं। The common weal drawn by politician, ये सब क्यों हो रहा है? ये सब हो रहा है for the sake of common weal. Common weal मतलब डेमोक्रेसी। सब किस लिए हो रहा है? डेमोक्रेसी के लिए हो रहा है। डेमोक्रेसी is very important, इसीलिए इसने इसको कॉमन will को सिंगल सिंगल कॉमा में डाला है। Drawn by politician from the cross criss cross geometry, geometry always symmetric, always smaller problems filtered for larger one of private agonies. अब ये कहता है कि सर ये सब जो कॉमन will के लिए हो रहा है और पॉलिटिशियन जो है वो गांव वालों को ये मजबूर करता है कि, कि ये आकर वहाँ गांव वालों को ये प्रॉब्लम्स बताता है कि आपके गांव में ये प्रॉब्लम है, आपके गांव में ये डिफ़िकल्टी है, और वो बताता है कि सर मैं जब आपके गांव में आ रहा था आपकी सड़कें बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और वो कहता है कि ये जो, फिर वो ये भी बताता है कि आपकी जो ज्योमेट्री है, आपका ये गाँव किसी दूर दराज पहाड़ी इलाके में होगा, इसलिए क्रिस क्रॉस सड़कें हैं, यानी कि बड़ी क्रिस क्रॉस मतलब बड़ी ही इरेगुलर रफ रोड है। Also smaller problem filtered for larger one of private agonies. अब इसने क्या किया, अब ये जो पॉलिटिशियन है वो हमें ये बताता है। अब आप देखिए, अगर आप इसकी वर्ड्स को डीप में जाते हैं, आप क्या देखते हैं, तो जो पॉलिटिशियन जनता का सर्वेंट होना चाहिए था वो क्या बन गया है, मास्टर बन गया है।
वो, वो, वो क्या कहता है कि जो ये स्मॉलर प्रॉब्लम है उनको वो, वो क्योंकि आते वक्त ही खुद बहुत ज़्यादा परेशान हुआ, इसको सड़कें ख़राब मिली, हो सकता है बैक पेन हो गया हो, तो ये वहाँ से अपनी प्राइवेट प्रॉब्लम्स में से कुछ प्रॉब्लम्स निकाल कर ही जनता को शेयर कर रहा है, फिल्टर आउट कर रहा है उन प्रॉब्लम्स को। Our dark longing don't touch you, ulterior motives hidden. अब ये सेकंड स्टैंजा जब स्टार्ट होता है, तो ये कहता है कि पॉलिटिशियन ये कहता है कि आपको जो डार्क लॉन्जिंग्स, डार्क लॉन्जिंग्स मतलब जो आप लोगों ने मेरे लिए हार्डवर्क किया है, इन्होंने इसके लिए पोस्टर वोस्टर बनाए होंगे, ये बता बाद में ही लाइन आती है, nor our trapping of poster symbol speeches handbills for your grief outlive empires. तो अब ये कहता है कि जो आप लोगों का ने मेरे लिए हार्डवर्क किया है, आपने मेरे लिए पोस्टर बनाए हैं, आपने मेरे लिए, ए, सिंबल कैंपेन किया, मतलब ज़्यादा कि आपने लोगों को बताया कि नेताजी आ रहे हैं, इनका ये वाला चुनाव चिन्ह है, और या आपने जो भाषण दिए, आपने लोगों को जो हैंडबिल मतलब पोस्ट जो है आपने हाथों में उनको पैम्फलेट्स दिए, क्योंकि आप लोगों के जो अपने खुद के पर्सनल दुख, दुख हैं, आपकी अपनी पर्सनल तकलीफ़ें हैं, जो तकलीफ़ें जो हैं वो जो सर, जो इस स्टेट की इश्यूज हैं उनको सरपास कर देती है। Our dark longing don't touch you, हमारी जो, जो हमारी इस स्टेट की प्रॉब्लम्स है वो आपको टच नहीं करती हैं। अल्टर, अल्टियर मोटिव्स हिडन, हमारे कुछ इसमें छिपे हुए एजेंडे हैं जो हमारी आपने ट्रैपिंग की थी, पोस्टर, सिंबल, स्पीच, हैंडबिल वगैरह में की थी। For your group out life empires, जो आपका दुख है वो इस, इस साम्राज्य से बड़ा है। यहाँ पर आप एक मेटाफर देखिए, उनका जो दुख है वो कितना डीप है, कितना हाँ, लास्टिंग है, ठीक है। फिर थर्ड स्टैंजा की बात करता है। देखिए अब यहाँ ये जो ग्रीफ, ग्रीफ वगैरह क्यों बता रहा है, ये जो ग्रीफ वगैरह इसलिए बता रहा है कि इससे इसको पावर मिलेगी, जनता इसकी बातों में आएगी और वो इसको वोट देगी और इसको पावर मिलेगी। जो पॉलिटिशियन होते हैं वो उनकी प्रॉब्लम्स को इमोशनली ट्रिगर कर रहे हैं, हैं ताकि उनको एक फेवर मिले और इस तरह से वो जो उनका अल्टीरियर मोटिव है, वो वोट पाना चाहते हैं, वो मोटिव इनका अचीव हो जाए। The cold grand children, third stanza start होता है। Awaken in your heart as you discern all speeches posters. अब देखिए यहाँ पे ये बात कहता है कि, कि नरेटर ये कहता है कि विलेजर्स ने जो अपनी डिजायर्स हैं उनको अपने दिलों में मार दिया है, क्योंकि उनको पता है कि उनके हालात कभी चेंज नहीं होंगे। इसलिए वो कहता है कि जो वो कहता है कि कोल्ड अपना वो वो अपने जो डिजायर्स हैं, लेकिन उनके माइंड में एक होप है कि शायद जो हमारे आने वाले बच्चे हैं, जो हमारे आने वाले, हमारे जो हमारी प्रोगनी है, वो शायद एक बेटर वे में रहे। इसके कारण वो क्या है, वो पॉलिटिशियन का फेस देखना चाहते हैं। जो हालाँकि वो पॉलिटिशियन ट्रायड है, है जय क्योंकि अब वो पॉलिटिशियन ट्रायड क्यों है, क्योंकि वो अपने कंफर्ट जोन से वोटों के लिए बाहर है। जो बंदा कभी फाइव पाँच सालों तक जिसने कभी एसी से बाहर ना निकला, अब वो वोट कैंपेन के लिए, इलेक्शन में चुनाव प्रचार प्रसार के लिए वो सड़कों पर आया है। The cold grandchildren awaken in your heart, जो इनके मन में एक इच्छा है कि हमारे जो आने वाले हमारे बच्चे हैं, as you discern all speeches poster. वो अब देखो आपको पता है ना कि जनता को अच्छे से पता है कि सारे पॉलिटिशियन वोट चाहते हैं। म्यूटेड एलिगरी, यहाँ पे एलिगरी आपको पता है एक एक्सटेंडेड मेटाफर होता है। यहाँ पर इसने क्या है, है ये म्यूटेड एलिगरी है ऑन our Asian faces. ये जो जनता है इनके जो चेहरे हैं वो एशियन है, लेकिन फिर भी वो इन पॉलिटिशियंस को झेल रहे हैं। मैं शब्द लगाऊँगा झेल रहे हैं। Here the great persuader are little things and not so hidden. अब देखिए आपको पता है ना जनता अपने लीडर्स को कैसे देखती है, उनको ये पता है कि शायद इनके पास में कोई मैजिकल पावर होगी जिससे हमारे सारे दुख दर्द दूर हो जाएँगे। लेकिन ये ये लोग जो हैं ये अपने अपने ये लोग खुद कोई चेंज नहीं करना चाहते हैं, बल्कि ये सारे का सारा जो जो इंडिया की बात कर रहा हूँ, हमारे यहाँ पे हम ये सोचते हैं कि कोई जादूगर आएगा और वो कुछ छड़ी बड़ी घुमाएगा और सब कुछ ओके हो जाएगा, इसलिए वो हमेशा ही इसी कंडीशंस में रहते हैं। अगर हम हम अपनी सोच बदल लें तो हमारी कंडीशन भी चेंज हो जाएगी। Here the great persuaders are little thing and not so hidden. अब वो कहता है कि वो जो नरेटर हमारे सामने जो डेमोक्रेसी का रियल फेस लेकर आता है, वो ये कहता है कि ये जो डेमोक्रेसी का फेस है वो छुपा हुआ नहीं है, बल्कि बहुत ही कॉमन है कि ऐसा जो रिमेट रिमोट एरिया है जहाँ पर वो पॉलिटिशियन है उनको कुछ भी बड़ा करने की ज़रूरत नहीं होती है, कुछ भी बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि यहाँ पर उसे क्या करना होता है, cheap plastic, cheap nylon chair, poster, dark glasses to blot out the sun. उसे यहाँ पर क्या होता है कि कुछ सस्ती प्लास्टिक की चेयर्स लगा देनी होती है, कुछ पर्दे वर्दे लगा दिए, पोस्टर लगा दिए, कुछ और काले चश्मे पहन लिए ताकि सूरज इसको दिखाई ना दे। ब्लॉट आउट सन जो है वो ब्लॉट आउट द सन का मतलब है यहाँ पे उनका जो अपने आप को उनमें एक मन में एक डर है कहीं हम एक्सपोज ना हो जाएं, कहीं बोलते वक्त हमारे मुंह से कुछ गलत ना निकल जाए। यहाँ पर जो सन है वो एक वोटर है और जो जो रैली वाले पर्सन है वो डार्क ग्लास करते हैं क्योंकि वो वोटर की जो जो सच देखने वाली आंखें उनसे अपने आप को छुपाना चाहते हैं। Freebies handed to the voters safeguard themselves. वो वो क्या करते हैं, वो इनको कुछ मुफ्त में कुछ देकर जाते हैं।
एक्चुअली क्या है कि ये लोग जनता को कोई डेवलपमेंट या वेलफेयर नहीं देते हैं। वेलफेयर के नाम पर उन्हें कुछ सस्ता, कुछ सस्ते से सामान दे जाते हैं। इस तरह से जो एंटी डेमोक्रेसी है वो हमारे सामने आती है। सेफ गार्ड देमसेल्फ, वो अपने आप को कैसे सुरक्षित करते हैं। Empty promise is scared of being revelled with one foot in hunger and other in the soul. अब यहाँ पे जो वो कहता है कि सर लास्ट स्टैंजा में वो कहता है कि हमारी डेमोक्रेसी का फेलियर कितना ज़्यादा है, जो कि डेमोक्रेसी का फेलियर पॉलिटिशियंस ने ही नहीं किया बल्कि हम कॉमनर्स ने भी किया है। जनता एक तरफ जो है वो, वो उनको क्या खाली खोखले वादे मिलते हैं, जो बेचारी जनता एक तरफ तो भूखी है और एक तरफ मरने वाली है। Immediate need must be fulfilled first. अब उनको क्या, उनको हैंड टू हैंड किसकी ज़रूरत है, खाने की ज़रूरत है, वो उस नीड को फुलफिल करना चाहते हैं। You make your decision, इससे वो अपना डिसीजन लेते हैं। You cast your vote but don't really have a choice, आप अपना वोट जरूर देते हो लेकिन आपके पास कोई चॉइस नहीं है। द एंग्विश ऑफ चॉइस, आपके पास में चॉइस के नाम पर एक दुख है। अब यहाँ पे जो ये लास्ट स्टैंजा है, ये स्टैंजा एक तरह से सटायर बन जाता है। एक तरफ तो लोग सेल्फिश बन जाते हैं अपने डिमांड्स में और दूसरी तरफ वो रूलर से से लाइवलीहुड की डिमांड करते हैं। और एक तरफ तो वो सोल थिंग्स की बात करते हैं जैसे कि बेसिक राइट, सोशल चेंज वगैरह, वो ये डिसाइड नहीं कर पाते कि उन्हें किस साइड में जाना है और अल्टीमेटली वो कोई राइट डिसीजन नहीं ले पाते हैं। इस तरह से जो हमारे सोशल इश्यूज हैं जैसे इनइक्वालिटी है, क्लास डिवाइड है, पॉवर्टी है, ये इसलिए कंप्लीट नहीं होते हैं क्योंकि उनको ऐसा नहीं है कि पॉलिटिशियन उनको सॉल्व नहीं करना चाहते, लेकिन जनता भी उनको सॉल्व नहीं करवाना चाहती। इस तरह से नरेटर जो हमें ये बताता है कि जो एक इलेक्शन जैसा टास्क है जो कि जनता की भलाई के लिए होना चाहिए था और जिसमें जिससे देश के अंदर एक एक चेंज होना चाहिए था, एक that could bring a change in the society, a change in the country, वो बिकम क्या हो जाता है, that becomes a that converts into a task of corruption and malpractice, वो एक करप्शन में कन्वर्ट हो जाता है। अब हम यही मानते हैं कि वोट आने वाले हैं, इलेक्शन आने वाला है, नेता आएंगे, हमें कुछ ना कुछ फ्री में दे के जाएंगे, कुछ सस्ता दे के जाएंगे, कुछ कॉस्टली दे के जाएंगे। तो इस तरह से ये जो पोएम है वो एंड होती है। बहुत ही रियलिस्टिक पोएम है। मैंने आपको बताया कि जो ये राइटर हैं मिस्टर महापात्रा, ये एक रियलिस्टिक राइटर है और ये चीज़ें हम हम हमें दिखाई नहीं देती हैं लेकिन हम इन्हें परसीव कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक एंड शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you very much, have a good day.